हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में। बिहार पुलिस मध्य निषेध का एग्जाम डेट आ चुका है, ठीक है। आप लोगों को पता चल गया होगा पेपर के माध्यम से। आज ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी आ चुका है। एग्जाम कितने शिफ्ट में होगा, एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा और अठासी सौ तिरपन फॉर्म रिजेक्ट भी हो चुके हैं। तो किसका किसका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है सबका नोटिस आ चुका है। मैं ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको ले चलता हूँ और दिखाता हूँ और उसका PDF जो होगा टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल दूंगा, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा और कितने शिफ्ट में एग्जाम होगा, ठीक है। जैसे कि मैं ऑफिशियली वेबसाइट पे आ चुका हूँ बिहार पुलिस का। बिहार पुलिस का ये ऑफिशियली वेबसाइट है और यहाँ पे प्रोहिबिशन डिपार्टमेंट जो लिखा है इस पर हम अब क्लिक करते हैं तो आज के डेट में आपको दो नोटिस मिलेगा। जैसे तेरह, आज तेरह अप्रैल है, तेरह अप्रैल के डेट में दो नोटिस मिलेगा। नोटिस क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे पहला नोटिस हम देखते हैं इसको। पहला नोटिस में जैसे देखिए, पहला नोटिस में साफ साफ लिखा हुआ है कि रिजेक्शन समरी, कुछ लड़कों का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। अठासी सौ तिरपन फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। किसका किसका रिजेक्ट हुआ है? जैसे कि कोई रजिस्ट्रेशन किए थे और फॉर्म सबमिट ही नहीं किए, उनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका हो चुका है। ऐसे स्टूडेंट जो हैं उनचास सौ तिरपन है। और वैसे बीम नंबर में है कि जो फॉर्म कैंसिल हो चुका है, अप्लीकेंट द्वारा ही कैंसिल कर दिए हैं, कोई भरा होगा कैंसिल कर दिया होगा, वैसे पैंतीस सौ पचासी स्टूडेंट है। और इनवैलिड हुआ जैसे फ़ोटो और सिग्नेचर के चलते जो रद्द हुआ, तीन सौ सोलह फॉर्म फोटो और सिग्नेचर के चलते रद्द हुआ या उसको रिजेक्ट कर दिया गया। अठासी सौ तिरपन टोटल रिजेक्ट कर दिया गया, ठीक है। यहाँ पे नाम और पूरा किस कारण से इसको रिजेक्ट किया गया है उसका फुल डिटेल्स यहाँ पे है, ठीक है। अगर आपका फॉर्म ठीक से भरे होंगे तब आपका रिजेक्ट नहीं हुआ होगा, वो ये उसी का रिजेक्ट है जो फॉर्म को सबमिट ही नहीं किया या फॉर्म को अपने खुद से कैंसिल कर दिया या फोटो सिग्नेचर अच्छा से अपलोड नहीं किया, ठीक है। अब दूसरा नोटिस हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि एक दूसरा नोटिस था, दूसरा नोटिस में ही सारा डिटेल्स दिया हुआ है। दूसरा नोटिस है ये, जैसे देखिए यहाँ पे मद्य निषेध के लिए परीक्षा के बाद कहा गया है तो चौदह मई को परीक्षा होगा, प्रथम पाली में होगा, एक ही पाली में परीक्षा को संपन्न कराया जाएगा। जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि दो घंटा का एग्जाम है, दस से बारह एग्जाम चलेगा, एक ही पाली में एग्जाम खत्म हो जाएगा। आठ बजे रिपोर्ट करना है और नौ बजे तक आपका गेट बंद हो जाएगा, ठीक है। और साफ साफ यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सत्ताईस अप्रैल को आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। इसी वेबसाइट पे यहीं पे लिंक आएगा जहाँ से हम नोटिस डाउनलोड किए हैं, यहीं एक लिंक आ जाएगा, उस पर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन रहेगा, ठीक है। साफ साफ देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है सत्ताईस अप्रैल, तो सत्ताईस अप्रैल को आपका एडमिट कार्ड उपलब्ध हो जाएगा। क्या क्या लेके जाना है तो यहाँ पे तो एडमिट कार्ड होगा और एक वैलिड आधार कार्ड या कोई फ़ोटो पहचान पत्र होगा, ठीक है। और दो फोटो लेके जाना है, न्यू फोटो मांगता है आपको लेके जाना है। मान लीजिए किसी का अगर एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हुआ किसी कारणवश, तो आप ग्यारह मई से बारह मई तक जाकर दस बजे से साँझ बजे तक सिपाही जो सी एस बी सी का जो ऑफिस है वहाँ से आप एडमिट कार्ड निकलवा सकते हैं, ठीक है। और सारा डिटेल्स आपका केंद्र सूची का लिस्ट कहाँ, एग्जाम सेंटर कहाँ पड़ा है आपको सात सत्ताईस अप्रैल को एडमिट कार्ड में पता चल ही जाएगा, ठीक है। और ये लास्ट में ओ एम आर सीट का कुछ प्रारूप है, कैसे ओ एम आर को भरना है उसका कुछ निर्देश है, ठीक है। तो इसी प्रकार का आपका ओ एम आर होगा जो कि आप जानते ही होंगे। तो वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।